नमस्कार, मेरा नाम है मानव महेंद्रू। एंटरटेनमेंट जगत से खबर आ रही है कि श्रद्धा कपूर कश्मीरी लड़की rukhsana kausar के रोल में नजर आ सकती हैं। rukhsana जम्मू कश्मीर के राजौरी की रहने वाली वो जाबाज लड़की जिसने घर में घुसे आतंकवादी को ए के सैंतालीस से गोली मारकर मौत के घाट उतारा था। हाथों में ए के सैंतालीस बंदूक लिए rukhsana की फोटो वायरल हुई थी। बॉलीवुड की चुलबुली एक्ट्रेस Shraddha Kapoor को आपने पर्दे पर कई तरह के रोल्स में देखा होगा, मगर जल्द आप एक्ट्रेस को बहुत अलग रोल में देखेंगे। सिल्वर स्क्रीन पर ऐसा पावरफुल रोल मिलना Shraddha Kapoor के लिए गेम चेंजर साबित हो सकता है। हालांकि श्रद्धा के rukhsana kausar का रोल करने को लेकर मेकर्स और एक्ट्रेस की तरफ से बयान सामने नहीं आया, पर फैंस तो अभी से श्रद्धा को कश्मीर की बहादुर लड़की के रोल में देखने के लिए बेताब हो गए हैं। Shraddha Kapoor को rukhsana का रोल ऑफर हुआ है, ये बात तो आप जान गए, पर उससे भी ज्यादा जरूरी है ये जानना कि आखिर rukhsana है कौन। बात 27 दिसंबर 2009 की है। आतंकियों का एक ग्रुप rukhsana के घर में घुस गया था। हथियारों के दम पर आतंकी घर वालों से बिस्तर, खाने की चीजें मांग रहे थे। जब rukhsana के पिता ने इससे इनकार किया तो आतंकी हमलावर हो गए। खबरों के मुताबिक rukhsana बिस्तर के नीचे छिपकर पूरी घटना देख रही थी। पिता को पिटता देख rukhsana से रहा नहीं गया और एक कुल्हाड़ी लेकर आतंकियों पर हमला कर दिया। एक आतंकी के गले पर वार किया, फिर उसकी ए के सैंतालीस छीनकर उसे मार गिराया। बाकी के बचे आतंकी डरकर भाग गए। बाद में जानकारी मिली कि मारा गया आतंकी Lashkar-e-Taiba का कमांडर अबू ओसामा था। इस हमले में rukhsana ने एक आतंकी को घायल भी किया था। rukhsana की बहादुरी ने पीएम मोदी को भी स्तब्ध कर दिया था। उन्होंने देश के नाम अपने संदेश में rukhsana की तारीफ की थी। rukhsana को उनकी बहादुरी के लिए कीर्ति चक्र, राष्ट्रीय वीरता पुरस्कार, सर्वोत्तम जीवन रक्षा पदक, आस्था अवार्ड, सरदार पटेल अवार्ड, रानी लक्ष्मीबाई वीरता पुरस्कार भी मिला था। हाथों में ए के सैंतालीस बंदूक लिए rukhsana की फोटो वायरल हुई थी। Shraddha Kapoor पहले भी पर्दे पर मजबूत किरदारों में नजर आ चुकी हैं। उन्होंने Haseena Parkar का रोल किया था। इस चुनौती भरे रोल में Shraddha Kapoor जादू नहीं बिखेर पाई थी, ना ही Shraddha Kapoor की एक्टिंग को पसंद किया गया था। मगर फैक्ट ये भी है कि बीते सालों में Shraddha Kapoor की एक्टिंग स्किल्स में सुधार देखा गया, तो उम्मीद की जा सकती है श्रद्धा पर्दे पर rukhsana kausar के रोल के साथ न्याय करेंगी। श्रद्धा की कई फिल्में पाइपलाइन में है। फैंस को स्त्री 2 का इंतजार है। एक्ट्रेस को हालिया रिलीज भेड़िया में कैमियो रोल में भी देखा गया है। धन्यवाद।